Hey everyone, welcome back to your favorite channel Magnet Brains. This is me Shipra Tiwari. बहुत बहुत स्वागत है। यहाँ पर आपको प्रोवाइड कराया जाता है बिल्कुल फ्री एजुकेशन ताकि आप अपने लाइफ में बहुत बेहतरीन कुछ कर सकें। ठीक है, तो आज आपको क्या पढ़ना है? आज हम लोगों को पढ़ना है ऐसी मछलियां जो कि हड्डी वाली होती हैं। ठीक है, बहुत सारे लोगों को मैंने ऐसा सुना है कि मछली खाते खाते हड्डी फंस गई, कांटे गड़ गए, ऐसा वैसा टीम टाम बहुत सुना मैंने। ठीक है, तो आज अपन लोग पढ़ ही लेते हैं, अब जान देते हैं इसको यार। आज अपन लोग पढ़ लेते हैं क्या? बोनी फिशेस। क्या पढ़ लेते हैं? बोनी फिशेस। क्या होती हैं ये? ठीक, जिसके अंदर बोन्स होता है। कार्टिलेजिनस फिशेस और जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फिशेस तो अपन लोगों ने पहले ही डिस्कस कर लिया है। ठीक है, जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फिशेस पहले क्लासेस में पढ़ लिया अपन लोग, कोई ये नहीं बोलेगा कि नहीं पढ़ा। लास्ट क्लास में मैंने आपको एनसीईआरटी बूटी दी थी जिसमें मैंने आपको बहुत सारी चीजें बताई थी कॉन्ड्रिक्थाइस के बारे में। क्या बताया था मैंने? मैंने आपको बताया था कि इनकी जो बॉडी होती है वो कार्टिलेज की बनी होती है। किसकी बनी होती है? कार्टिलेज की बनी होती है। इनके जॉज बहुत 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 स्ट्रांग होते हैं और दांत अंदर की ओर धसे हुए, बैकवर्डली धसे होते हैं। ठीक है, बहुत खतरनाक, बहुत ज्यादा जालिम फिशेस होती हैं, पकड़ लें तो छोड़ती नहीं है बहुत मुश्किल से। आ, इनके पास कोई एयर ब्लैडर, स्विम ब्लैडर नहीं होता, इसलिए पानी से बाहर नहीं आ पाती। ये कभी भी तैरना बंद नहीं करती हैं और अगर ये तैरना बंद कर दें तो जमीन के नीचे धप से गिर जाएंगी, ये चीज याद रखना। प्रेडेशियस एनिमल है, खाने में बिलीव रखते हैं, छोड़ेंगे नहीं, खा जाएंगे तुम्हें। ठीक है, शार्क इसका बहुत भयंकर जो है एग्जाम्पल है। इसके साथ इनके साथ इनके पास पॉइजनस ग्लैंड होती है, स्टिंग रे अपैरेटस होता है, बहुत सारी चीजें होती हैं जो इनको बहुत ज्यादा बलशाली बनाती हैं। मतलब 100 वोल्ट 150 वोल्ट का झटका लगता है अगर आप किसी जो है टॉर्पीडो को छू देते हैं तो। ठीक है, तो अगली बार समंदर के नीचे जाएं तो इस चीज को विशेष तौर से ध्यान रखें। कंपेयर करेंगे किसके साथ? बोनी फिशेस के साथ। इसको पढ़ने में बहुत ज्यादा समय नहीं लगेगा, ये चीज याद रखना। ठीक, कंपेयर करना है बिल्कुल कॉन्ड्रिक्थाइस से osteichthyes को। आ जाओ, सबसे पहले इस क्लास के, के अंदर टिलिटोस टिलियोस्टोमी कहते हैं इसको हम लोग, टिलियोस्टोमी। इस क्लास के अंदर कौन आता है? इस क्लास के अंदर आती है बोनी फिशेस, क्योंकि इनका जो स्केलेटन रहता है वो बोन से बना हुआ होता है। ठीक है, हैबिटेट की बात कर लेते हैं हम लोग। इनका हैबिटेट कैसा दिखाई देता है आपको बताओ मुझे। ये जो होती हैं नॉर्मली ये फ्रेश वाटर होती हैं, ये मराइन वाटर भी हो सकती हैं। ठीक है, नॉर्मली ये फ्रेश वाटर है। इवन जो हम लोग छोटी छोटी जो है प्यारी प्यारी सी मछलियां खा जाते हैं घर पे, वो फ्रेश वाटर ही होती है। ठीक है, एंडोस्केलेटन की बात करें तो कार्टिलेजिनस फिश में बिल्कुल कंपेयर कर करके बता रही हूं, ठीक है, कॉमन कैरेक्टर आपको आखिरी में बताऊंगी कि दोनों फिशेस में कौन से कॉमन रहते हैं, इसके भी देख लेंगे हम लोग, ठीक है। एंडोस्केलेटन की बात करें, किससे बनी है भैया, हड्डियां हैं इनके पास, ओके। एक्सोस्केलेटन की बात करेंगे तो स्केल्स हैं मे बी साइक्लॉइड, टिनॉइड और ग्लेनॉइड टाइप, ठीक है। देखिए स्केल्स की बात कर ही रहे हैं तो एक, एक जो है मैंने आपके लिए एक एग्जाम्पल जो है लगाया है, वो देख लीजिए क्या है, ठीक। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, देखो जरा सा कि मैंने आप लोगों के लिए एक एग्जाम्पल लगाया। हाँ, तो लोचों से भरी दुनिया में एक नया जो है लोचा अपन ने क्लियर कर लिया और अपन स्केल्स देखने वाले हैं। आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ, इधर उधर कोई झांकेगा ताकेगा नहीं, देखेंगे। सो ये प्लेकॉइड स्केल्स हैं जो हम लोगों ने कार्टिलेजिनस फेशियल में देखा था, ठीक है। शंकर जी के त्रिशूल जैसा दिख रहा है ना ये, हाँ। ये है आपके ganoid scales, look at this, ऐसा लग रहा है किसी के खून करने वाले हैं, ठीक है। ऐसा नहीं लग रहा है कि काजू कतली जैसा दिख रहा है, दिवाली का सर से भूत उतरा नहीं अभी मेरे, काजू कतली जैसा दिख रहा है। साइक्लॉइड स्केल देखिए क्या है इसमें कि एक सर्कल के अंदर सर्कल के अंदर सर्कल के अंदर दूसरा सर्कल, इसके अंदर तीसरा सर्कल, ऐसे गोल गोल स्केल्स बने। ये है टिनॉइड स्केल। टिनॉइड स्केल ऐसा लगता है ना जैसे दांत हैं ऐसे ऐसे, it is like this, ठीक है, ऐसा लगता है कोई दांत है, तो ये होता है टिनॉइड स्केल। बहुत सारी फिशेस में अलग अलग प्रकार के स्केल्स होते हैं। अगली बार जब कोई फिश देखना ना तो तुम देखना कि किस प्रकार का स्केल है, कहीं काजू कतली जैसा तो नहीं है, कहीं राउंड राउंड टाइप का नहीं है, कहीं दांत टाइप का तो नहीं है, कहीं त्रिशूल टाइप का तो नहीं। जनरली जो मेराइन फिशेस रहती है ना बेटा, उसमें प्लेकॉइड स्केल्स होते हैं, ठीक है। हाँ, ऐसा नहीं है कि सारी मेराइन फिशेस में रहे, पर ज़्यादातर मेराइन फिशेस में प्लेकॉइड स्केल्स ही होते हैं, ठीक है, त्रिशूल वाले। प्लेक नीट में नहीं आएगा इस सवाल, पर तुम लोगों को पहचानना आना चाहिए। देखो बर्फी शेप के स्केल्स हैं ये, देखो ऐसे कौन से होते हैं बर्फी शेप के, गेनॉइड टाइप के, ठीक है। तो अलग अलग प्रकार के स्केल्स पाए जाते हैं, it may be cycloid, ctenoid, ganoid, ठीक है, कुछ भी हो सकते हैं। प्लेकॉइड जो होते हैं वो मेराइन फिशेस में होते हैं, ओके। रेस्पिरेशन, रेस्पिरेशन का मैकेनिज्म की बात करेंगे हम लोग। रेस्पिरेशन मैंने आपको जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स में बताया था कि फिशेस जो होती है उनके पास four to seven pairs of gills होते हैं। ये बात आपको क्लियर थी कि जो फिशेस होती हैं उनके पास four to seven pairs of gills होते हैं, जिसमें से फोर पेयर ऑफ गिल्स किसके पास होते हैं, बोनी फिशेस के पास होते हैं। पर एक्सक्लूसिव कैरेक्टर क्या है, ठीक है, आप लोगों ने कार्टिलेज में मैं सब कुछ कंपेयर करके बता रही हूँ, ठीक है। एक चीज आप ये देख रहे हैं कि मैं कंपेयर कर रही हूँ, और आप हमेशा समझिए कि जब दो क्लासेस आपको ऐसे कंपैरेटिव मिले तो आपको हमेशा कंपैरिजन के थ्रू ही पढ़ना चाहिए। ऐसा नहीं कि थ्योरी पढ़े जा रहे हैं, make a comparative table then write it कि ये क्या होता है, ये क्या होता है, ये क्या होता है। वैसे मैं पढ़ा भी रही हूँ, देखो। सो रेस्पिरेशन जो होता है इनके पास फोर पेयर्स ऑफ गिल्स होते हैं और इनके पास गिल कवर होता है which is called as operculum, जबकि कार्टिलेजिनस फिशेस के पास ऐसा नहीं था।
रेस्पिरेशन का मैकेनिज्म बिल्कुल सेम है, ठीक है, कि भैया मुंह खुलेगा पानी अंदर आएगा। बिल्कुल ध्यान से सुनो, ध्यान से सुनो और फिर गुनो। Biology में जो है, जो जो बच्चा ध्यान से नहीं सुनता है जो, तो फिर जीवन गर्त में है भैया। तो भैया माउथ खोला मेरे बेटो बच्चों, क्या क्या माउथ से पानी अंदर आ गया तभी गिल्स बंद रहेगा। फिर जो है माउथ बंद हुआ तो गिल्स खुला, जब गिल्स खुला तो पानी क्या लेके आया था, ऑक्सीजन। Then gills के ब्लड वेसल्स को ऑक्सीजन दे दिया गया, ब्लड वेसल ने पानी को क्या दे दिया, कार्बन डाइऑक्साइड, और बाहर हो गया। ये कहानी है गिल्स की और ये हर मछली में एक जैसी होती है, ठीक है ना। इनका जो माउथ होता है वो टर्मिनल होता है। कैसा होता है, टर्मिनल होता है। देखो ऐसा नहीं लग रहा है, ये देखो टर्मिनल माउथ यहां पर आ गया, ऐसा चोट, जबकि शार्क क्या कहता है, ऐसा स्नाउट निकला हुआ था उसके नीचे था, जबकि इनका ऐसा टर्मिनल माउथ होता है। Okay, shark is a representative fish of the Chondrichthyes. Okay, इनके में एयर ब्लैडर प्रेजेंट होता है, ठीक है। अच्छा एक चीज हमेशा याद रखो, जैसे कि हम लोग किसी पानी वानी में तैरने जाते हैं कभी भी, ठीक, तो अपन को क्या दिया जाता है, कोई ऐसे हवा वाली ट्यूब दे दी जाती है। या कभी भी हम लोग किसी नदी वदी में घूमने फिरने जाते हैं, ठीक है, उसको एग्जैक्टली मुझे टर्म याद नहीं आ रहा है, river rafting, it is called as river rafting, yes I got it. तो आप लोगों को क्या लोहे की बोट में बैठा के ले जाते हैं क्या वो लोग? नहीं, हमको एक जो है प्लास्टिक की बोट में बैठा लिया जाता है और उससे हम तैरते हुए जाते हैं। इसका मतलब क्या कि कोई भी चीज जिसमें आप जो जिसका बॉडी वेट हल्का हो, साथ ही साथ उसमें हवा भर सके, वो आपको पानी में तैरने में मदद करती है। वैसे ही इन फिशेस के साथ है। एक तो इनका साइज जो है ना बहुत ज्यादा बड़ा नहीं होता, छोटा होता है बोनी फिशेस का साइज, ठीक है। ऊपर से इनके पास एयर ब्लैडर होता है। बोनी फिशेस जो होती हैं वो जो ज्यादा डेवलप्ड होती हैं, थोड़ी सी ज्यादा डेवलप्ड, लिटिल लिटिल, पर होती ज्यादा डेवलप्ड है। इनके पास जो है ना एयर ब्लैडर होता है। एयर ब्लैडर जो होता है ना, इनके एयर ब्लैडर में हवा भर लेती है, हवा भर जाएगा तो इनके में बायोन्सी, बियोन्सी, बायोन्सी आ जाती है, जिसकी वजह से ये पानी में तैर सकती हैं, ऊपर ऊपर आपको चलती हुई दिखाई देंगी। तो अगर आप पानी में अपना पैर डालते हैं और उसमें बहुत सारी फिशेज आ जाती हैं, ठीक, तो उसका मतलब ये कि वो सारी फिशेज जो हैं वो एयर ब्लैडर वाली, इनको आप स्विम ब्लैडर भी कह सकते हैं, ठीक है। जैसे कमल का पौधा जो है पानी में तैरता है ना, तो उसमें भी यही कहानी कि हवा भरी होती है, ठीक है। सो एयरनकाइमा इसको अपन कहते हैं। ओके, तो इनका माउथ टर्मिनल है, एयर ब्लैडर होते हैं, lung fishes respire through the air bladder. अच्छा, लंग फिशेस जो है इनका एक स्पेशल ग्रुप है which is called as Dipnoi group, तो इनकी कहानी हम लोग बात करेंगे अभी, इनको छोड़ दीजिए, नॉर्मली गिल से रेस्पिरेशन होता है, लंग फिशेस जो होती हैं वो एयर ब्लैडर से रेस्पायर कर सकती हैं। Now क्लोएका क्या था? क्लोएका कार्टिलेजिनस फिशेस में क्लोएका में से हम लोगों ने क्या सीखा था? कार्टिलेजिनस फिशेस में मैम हम लोगों ने क्लोएका में ये सीखा कि क्लोएका से एक्सक्रीशन भी हो सकता है एंड रिप्रोडक्शन भी हो सकता है। So it is the common opening in the cartilaginous fish for the reproduction as well as the excretion too. पर इनके साथ जो है, जैसे मैंने आपको बताया कि थोड़ी सी ज्यादा डेवलप्ड फिश होती है, तो इनके पास कोई क्लोएका नहीं होता बच्चों, ठीक है। बदले में इनके पास क्या होता है? बदले में इनके पास होता है एनस। तो इनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम और इनका एक्सक्रीटरी सिस्टम दोनों अलग-अलग होता है। जबकि कार्टिलेजिनस में तुमने पढ़ा था कि इनका रिप्रोडक्टिव सिस्टम और कार्टिलेज, that excretory system एक ही ओपनिंग में खुलता है, जिसका नाम है क्लोएका। डन, ठीक है। इनका, अ, अब अपन थोड़ा सर्कुलेटरी सिस्टम के बारे में बात कर ले। कॉमन कैरेक्टर है। सर्कुलेटरी सिस्टम जो है वो कैसा होता है? Respiratory system gills, done. Habitat कहाँ है? नॉर्मली वो फ्रेश वाटर। स्केल्स कैसे हैं नॉर्मली? गेनॉइड टाइप, साइक्लॉइड टाइप, कुछ भी टाइप, ठीक है। फिर मैंने आपको क्या बताया, गिल्स के ऊपर कवर होता है। सर्कुलेटरी एक एक करके बात करते हैं। सर्कुलेटरी सिस्टम कैसा है? सर्कुलेटरी सिस्टम क्लोज टाइप का है, ठीक है। क्लोज मैमेलिया में, वर्टिब्रेट्स में सबके पास क्लोज टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम है। क्लोज टाइप का सर्कुलेटरी सिस्टम है, पर चैम्बर ऑफ हार्ट कितने? दो, एक ऑरिकल और एक वेंट्रिकल। डन, कोई दिक्कत इसमें। उसके बाद चैम्बर ऑफ हार्ट में अ, इस हार्ट को क्या कहते हैं? साइन, वेनस हार्ट, क्योंकि इस हार्ट में कभी भी प्योर ब्लड आता ही नहीं, ठीक, इसमें हमेशा डीऑक्सीजनेटेड ब्लड आता है, ठीक। उसके बाद circulatory system, respiratory system, excretory system, they have anus, they have mesonephric kidney जैसी कार्टिलेजिनस फिशेस के पास थी। They are ammonotelic, they are ammonotelic, ठीक है, क्योंकि हम लोगों ने पहले भी डिस्कस किया था कि they are ammonotelic because they live in the fresh water. कहाँ रहते हैं भैया ये? फ्रेश वाटर में रहते हैं, कोई टेंशन नहीं इनको, ये फ्रेश वाटर में रहते हैं। और फ्रेश वाटर में जो भी रहेगा वो आसानी से अमोनिया निकाल सकता है, क्योंकि अमोनिया एक पॉइजनस मटेरियल है, उसको डिसॉल्व करने के लिए बहुत सारा पानी चाहिए जो इनके पास होता है। And they have water vacuole too, तो ये एक्स्ट्रा वाटर जो इनके शरीर में आ जाता है उसको बाहर करते रहते हैं। एक्सक्रीटरी हो गया, सर्कुलेटरी हो गया, रेस्पिरेटरी हो गया, digestive. They have well developed digestive system, कोई दिक्कत नहीं। पर आप लोगों ने कार्टिलेजिनस फिशेस में एक कैरेक्टर पढ़ा था which is the scroll valve, जो कि, अ, क्या कहते हैं अपन लोग, सरफेस एरिया को बढ़ा देते हैं, जिससे डाइजेशन एब्जॉर्प्शन एरिया बढ़ जाता है। इसलिए आपको पता है मैराइन फिशेस इतनी तगड़ी मोटी ताजी होती हैं, जबकि आप फ्रेश वाटर में देखेंगे छोटी मोटी प्यारी प्यारी क्यूट क्यूट, ठीक है।
उनके साथ कहानी है कि स्क्रॉल वॉल्व होता है पर इनके पास ऐसा कुछ नहीं, तो सरफेस एरिया नॉर्मल है, they have well developed digestive system. Digestion हो गया, रेस्पिरेशन हो गया, सर्कुलेशन हो गया, नर्वस पे आते हैं, वेल डेवलप्ड नर्वस सिस्टम है। आप लोगों ने कार्टिलेजिनस फिशेस में पढ़ा था कि नोटोकॉर्ड जो है परसिस्टेंट रह सकता है पर रिड्यूस रहता है, सेम इनके साथ भी ऐसा है, इनके पास वर्टिब्रल कॉलम है, ठीक है, ओके। तो ये समझ, उनका कार्टिलेजिनस था, इनका बोनी है, ओके। तो नर्वस सिस्टम हो गया, स्केलेटल सिस्टम तो, अ, जो है तो आप बोनी है तो स्केलेटल तो होगा ही, ठीक है। नाउ आ जाइए, क्लोएका इनके में नहीं होता। बहुत सारी चीजें मैंने आपको बता दी जो बोर्ड पे नहीं लिखी होगी, तो जब भी आप लेक्चर देखते लेते हैं तो एक पेन लिया करिए, एक कॉपी लिया करिए और जो जो मैं बोलती जाती हूँ point one two three four five six करके लिखते जाया करो, ठीक है। तो क्लोएका इनके पास नहीं होता है, क्लोएका की जगह पर एनस होता है जिससे वो सिर्फ और सिर्फ एक्सक्रीशन करते हैं, ओके। जेनाइटल डक्ट जो होती है वो ओपन, अ, होती है अलग से, जो है बाहर की ओर ओपन होती है, ठीक है। फर्टिलाइजेशन इनका एक्सटर्नल है, ठीक है, जबकि आप लोगों ने कार्टिलेजिनस फिशेस में क्या पढ़ा था कि इनका जो फर्टिलाइजेशन था वो इंटरनल था, because the pelvic fins is modified into the organ तो नहीं कहेंगे पर पार्ट कह सकते हैं या कॉपुलेटरी ऑर्गन कह दो, क्या टेंशन है। तो इनका जो पेल्विक फिन था कार्टिलेजिनस फिशेस का, it is modified into the organ called as clasper organ which attach to the female shark and then it will open the cloaca, then it will releases the sperm. इनके साथ कोई टेंशन नहीं, no clasper, no internal fertilization, जो कि एक ज्यादा डेवलप्ड कैरेक्टर नहीं है। तो इसलिए हम किसी फिश को बहुत ज्यादा डेवलप नहीं कह सकते क्योंकि इसमें भी बहुत सारे कैरेक्टर ऐसे हैं जो ज्यादा डेवलप वाले नहीं है। तो ये एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन करते हैं, क्या करते हैं भैया, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन, ठीक है। तो इनकी जो जेनाइटल डक्ट होती हैं वो ओपन होती हैं बाहर की ओर, तो स्पर्म एंड ओवा बाहर की ओर रिलीज होते हैं, दोनों फर्टिलाइज होते हैं, they will make the zygote and they will develop into the adult, ठीक है। तो फर्टिलाइजेशन कैसा है, एक्सटर्नल है, जो कि, अ, external fertilization is not so developed criteria, okay. हमेशा ना किसी भी क्लास को किसी भी फाइलम से, किसी भी फाइलम को ना अपने से कंपेयर किया करो कि तुम्हारे में कैसा है, ठीक है। ओवी पैरस हो सकते हैं, ओवो वीवी पैरस हो सकते हैं, वीवी पैरस हो सकते हैं, ठीक है। अंडे देने वाले हो सकते हैं, अंडे और बच्चे शार्क वाला स्टाइल हो सकता है, या वीवी पैरस कंपैरेटिवली हो, कंप्लीटली हो सकते हैं। So look at the image of this, देखो ये पेल्विक फिन्स हैं, ये डॉर्सल फिन्स हैं, ये कॉडल फिन्स हैं, ये लेटरल लाइन, बैलेंसिंग सिस्टम हर फिश में लेटरल लाइन होता है, ठीक है। टर्मिनल माउथ है, ओके। तो ये एक बोनी फिश है। एंड लुक एट दिस, हाँ, अच्छा फ्लाइंग फिशेस भी होती है, तो तुम्हें क्या लगता है फ्लाइंग फिशेस उड़ती हैं? नहीं, उनके पास जो स्विम ब्लैडर होता है ना, वो हवा भर के जैसे बाहर निकलेंगी ना तो वो अपने स्विम ब्लैडर से ऑक्सीजन लेती जाएँगी, नीचे आएँगी ऑक्सीजन खत्म हो जाएगा, फिर पानी में जाके ऑक्सीजन भरेंगी, तो इसलिए वो इस तरीके से बाहर आती है। तो किसी ने फेंक के उसको मार भी दिया, ठीक, बड़ी ही जालिम दुनिया है बाबा।
Now so this is the scale. Okay, now let's talk about the, uh, this, uh, क्या कहते हैं एग्जाम्पल्स। शुरू करें। लेबियो, ठीक है, बहुत फेमस फिश है लेबियो, लेबियो रोहिता। रोहू, इसको आप इंडियन कार्प कहते हैं, ये फ्रेश वाटर फिशेज है और लोग इसको बहुत ज़्यादा चाव से खाते हैं, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल है क्लैरियस, इसको आप मागुर कहते हैं, कैट फिश कहते हैं, मुंह कैट जैसा होता है। कटला, ये फ्रेश वाटर फिश है, ठीक है, कटला कटला। चना, इसे आप लटा फिश कहते हैं, लोफियस एंगलर फिश होते हैं, ठीक है। उसके बाद हिप्पोकैम्पस, अच्छा हिप्पोकैम्पस के साथ जो है इसको आप प्रेग्नेंट मेल कहते हैं। इसको अपन क्या कहते हैं, प्रेग्नेंट मेल। प्रेग्नेंट मेल क्यों कहते हैं इसको? क्योंकि इसके पास एक ब्रूड पाउच होता है, समझे। तो ये इस डर से कि इनके अंडे खा नहीं लिए जाएं, ठीक है, इसके अंडे खा नहीं लिए जाएं, तो ये अपने फर्टिलाइज्ड अंडों को जब तक कि वो अच्छे से डेवलप्ड नहीं हो जाते, वो अपने ब्रूड पाउच में रख के घूमता है। एंड it is like आ, एक लड़का जो प्रेग्नेंट है वो कौन है, ये हॉर्स फिश कहते हैं इसको हम, ठीक है। हिप्पोकैम्पस घोड़े जैसा इसका मुंह होता है, मराइन वाटर होती है। तो एक लड़का जो प्रेग्नेंट है, अगली बार याद रखना, वो है हिप्पोकैम्पस, ठीक है। बेटा जो है ये फाइटिंग फिश है और ये एक एक्वेरियम वाली फिश भी है। बेटा को हम लोग एक्वेरियम में रखते हैं। पेट्रोफाइलम एंजल फिश है। एक्सोसिटस ये फ्लाइंग फिश है जो का आपको मैंने अभी दिखाई, ठीक है, फ्लाइंग फिश। एंगुइला ईल, अभी एंगुइला में हम लोगों ने पढ़ा था, it migrate sea for spawning. Then what will happen? They will spawn, they will fertilize, they will develop and they will again return into the, uh, marine water, ठीक है। तो ये हम लोगों ने पढ़ा था एंगुला, इसको फ्रेश वाटर ईल कहते भी हैं, ठीक है। इकाइनिस रिमोरा सकर फिश कहते हैं। ये शार्क के साथ कमेंसलिज्म शो करती है। रिमोरा शार्क की गंदगी खींचती रहती है। शार्क को कोई कमेंसलिज्म मतलब एक को कोई फर्क नहीं पड़ेगा पर एक को फायदा होगा। तो रिमोरा क्या करती है, शार्क के पीठ पे चिपकी हुई रहती है, उससे न्यूट्रिशन लेते रहती है, खाना पीना खाते रहती है, शार्क की सफाई होती रहती है, पर एज सच शार्क को कोई फर्क नहीं पड़ता, खाते रहो, ठीक है। तो शार्क और वेल वगैरह के ऊपर चिपकी रहती है। मिस्टिस सिंघारा, सेरनिया मृगल, गंबूशिया। गंबूशिया क्या है बताइए आप मुझे, गंबूशिया कहाँ नाम आपने सुना है? गंबूशिया जो फिश होती है ये काम करती है पता है उसको खाने का, जो मलेरिया का जो लार्वा होता है ना, मतलब प्लाज्मोडियम्स को खाने का काम करती है गंबूशिया। तो अगली बार ये लार्वीवोरस फिश है, याद रखिएगा, it is a larvivorous fish, it will eat the larva of the malaria, please always remember this, ठीक है। अच्छा एक चीज मुझे और याद बतानी थी, काइमेरा जो हम लोगों ने कार्टिलेजिनस फिशेस में पढ़ा था, उसमें एक चीज आपने नोट डाउन करनी है कि ये जो फिश होती है it is a connecting link between the bony and the cartilaginous fishes, ठीक है।
So this is all about the osteichthyes और टीलियोस्टोमी, ठीक है। I hope you learn and enjoyed the video. इसमें इतना ही पढ़ना है और कुछ भी नहीं पढ़ना है। जो एडिशनल चीजें हैं वो जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फिशेस में से ले लेना, वो सेम है, इसीलिए पहले बता दी थी ताकि मुझे हर बार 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 अपना जो है माथा खपाना ना पड़े, ठीक है। So I hope you learn and enjoyed the video. In the next class I will tell you the NCERT booty of the osteichthyes. So see you in the next class. तब तक घर पे रहिए, सेफ रहिए, अपना ध्यान रखिए, वीडियो जरूर देखते रहना क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है नीट के लिए। See you in the next class. Thank you so much.